ठीक है स्टूडेंट, तो ऐसे प्रॉब्लम करेंगे तो इसके लिए स्टेप्स है, first take log both side, उसके बाद ये फार्मूला लॉग ए बी वो बनता है log a plus log b, उसके बाद log m raise to n, तो एन को आगे लेना है, उसके बाद differentiate with respect to x, उसके बाद अरेंज करना है, फिर आंसर मिलेगा। ओके ठीक है स्टूडेंट, तो अभी derivative log x one by x होता है and derivative log y one upon y, फिर से d y by d x. Okay, log of function one upon function वापस फंक्शन का डेरिवेटिव, तो यहाँ पे इसको फंक्शन समझेंगे। ओके, तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा one upon x plus y और उसके बाद d by d x function का वापस डेरिवेटिव, यानी ये वापस आएगा। ओके, एंड ये बनेगा one upon x plus y derivative x one, यहाँ पर लिखा है मैंने, एंड डेरिवेटिव वाई वो बनता है d y by d x. Okay, तो बस ये आपको आना चाहिए ये तीन फार्मूला। ओके, तो अभी हम प्रॉब्लम पे जाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो फर्स्ट प्रॉब्लम करते हैं, तो इसका डेरिवेटिव वाई बाई एक्स आना चाहिए, राइट। तो ऐसे प्रॉब्लम के लिए सबसे पहले दोनों साइड लॉग लेना पड़ेगा, taking log both side, log लिखा, इसको पूरा लिखा इक्वल टू, फिर वापस लॉग लिखा, ये पूरा को लिखा, राइट। तो इसके बाद अब यहाँ पे लॉग ए बी का होता है log a plus log b, तो इसको ये समझना है, इसको भी समझना है। ये बनेगा log x raise to seven, बाद में plus log y raise to five is equal to log x plus y raise to twelve. Okay, अब ये नेक्स्ट ये फॉर्मूला यूज़ करना है, एन को आगे लिख के आना है, तो ये नंबर सेवन को आगे, इसको भी आगे, इसको भी इसके आगे लिख के आना है। ये बनेगा seven log x plus five log y is equal to twelve log x plus y. तो सबसे पहले क्वेश्चन को ऐसे मॉडिफाई करना है। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी differentiating with respect to x both side, यहाँ पे डी बाई डी एक्स ये पूरा को इधर लिखा equal to d by d x ये पूरा को लिखा, और ये जो नंबर था इसको आगे लिखना है। ओके, तो अभी derivative of log x seven ऐसे कैसा रहेगा, लॉग एक्स का डेरिवेटिव होता है one by x. Okay, and plus ये फाइव ऐसे कैसे रहेगा, डेरिवेटिव ऑफ लॉग वाई होता है one upon y d y by d x, ये नंबर ऐसे कैसे रहेगा, और इसका डेरिवेटिव मैंने बताया था कैसे निकालना है। ओके, वन अपॉन फंक्शन वापस फंक्शन का डेरिवेटिव, तो बस उसको ही यहाँ पे लिखना है। ये बनेगा one upon x plus y and ये फिर से उसका डेरिवेटिव ये आएगा one plus d y by d x. Okay, तो इसको प्रॉपरली लिखते हैं। देखो ठीक है स्टूडेंट, तो x को सेवन के नीचे लिखना है, y को फाइव के नीचे, d y by d equal to इसको ट्वेल्व के नीचे लिखना है। उसके बाद इसको ऐसे का ऐसे लिखना है, ये ट्वेल्व को twelve upon x plus y इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है तो ये मिलेगा। फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको twelve upon x plus y d y by d. अभी इसको और इसको ग्रुप करना है, मतलब इसको इस साइड लेना है और ये चीज़ को राइट साइड लेना है। ओके, देखो ठीक है, तो ये जो टर्म है इसको लेफ्ट साइड लिया तो माइनस आएगा और सेवन बाई एक्स को राइट साइड लेंगे तो माइनस आएगा। ओके, तो अभी ये d y by d x, d y by d x common है, इसको हम बाहर लेते हैं तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा five upon y minus twelve upon x plus y and that is equal to twelve upon x plus y minus seven upon x, right. तो अभी क्या करना है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है इधर और इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। ये बनेगा d y by d x और यहाँ पे फाइव, ये बनेगा x plus y minus twelve y और यहाँ पे y and x plus y और यहाँ पे ट्वेल्व एक्स माइनस सेवन और यहाँ पे एक्स प्लस वाई, यहाँ पे x plus y and x, right. तो यहाँ पे एक कट होगा। ओके, तो अब इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, ये बनेगा फाइव एक्स और ये फाइव है माइनस ट्वेल्व है, ऐसे कैसे रहेगा, यहाँ पे ये minus seven x and minus seven y, right. तो अभी यहाँ पे फाइव एक्स ऐसे कैसे रहेगा, ये दोनों का माइनस सेवन वाई, राइट साइड में ये बनेगा फाइव एक्स, राइट। तो नेक्स्ट स्टेप में इसको कट करना है, तो बच्चे का one upon y, one upon x, ये वाई को राइट साइड लेना है, therefore d y by d x is equal to y upon x. Okay, तो ऐसे सॉल्व करना है। I hope ये आपको समझ में आया। तो डियर स्टूडेंट, I hope ये आपको समझ में आया। तो सबसे पहले लॉग लेना है, फिर लॉग ए बी का फॉर्मूला, उसके बाद log m raise to n से इंडेक्स को आगे लिखना है, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करना है, derivative of log x and derivative of log y, और इसका डेरिवेटिव निकालना है, और यहाँ पे डी वाई बाई डी एक्स को अरेंज करना है और यहाँ पे कट करना है, उसके बाद फाइनल आंसर मिलेगा। ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, प्रैक्टिस करो, एग्जाम पे आ सकता है। ओके, ठीक है स्टूडेंट, तो अभी सेकंड प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे पी दिया है, यहाँ पे फोर और यहाँ पे पी प्लस फोर, राइट। तो जैसे फर्स्ट प्रॉब्लम किया वैसे कर रहा है, तो बस टेकिंग लॉग बोथ साइड, यहाँ पे यहाँ पे लॉग लिया, इसको लिखा, इक्वल टू लॉग लिया, इसको लिखा, उसके बाद लॉग ए बी का फॉर्मूला यूज करते हैं, यहाँ पे ये मिलेगा और ये मिलेगा राइट साइड में, फिर बाद में फॉर्मूला यूज करते हैं, इंडेक्स को आगे लिखते हैं, इसको आगे लिखते हैं, ये पूरा को आगे लिखते हैं, उसके बाद इसका डिफ्रेंशिएट करना है।
ठीक है, तो differentiating with respect to x both side, यहाँ पे d by d x left side को लिखा इक्वल टू ये कांस्टेंट को यहाँ पर लिखा, d by d x right side को लिखा। तो इसके बाद यहाँ पे derivative of log x one by x होता है, right, and derivative of log y one by y d y by d x, and ये पूरा का डेरिवेटिव जो आएगा वो लिखना है। और ये पी प्लस फोर है वो न्यूमरेटर में रहेगा, यहाँ पे रहेगा। ओके, तो नेक्स्ट स्टेप में इसको प्रॉपरली अरेंज करना है, p by x four upon y d y by d x, और इसको इसके नीचे लिखना है। ओके, तो अभी देखो, ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप में ऐसे कैसे रहेगा, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं। देखो, ठीक है, तो ये पूरा ऐसे कैसे रहेगा, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे ये मिलेगा, और इसको इसके साथ करेंगे तो ये मिलेगा। फिर d y by d x को ग्रुप करना है, इसको लेफ्ट साइड लेना है और पी बाई एक्स को राइट साइड माइनस आएगा। उसके बाद ये d y by d x, d y by d x common है, इसको बाहर लेंगे, यहाँ पे four four upon y minus ये बचेगा, राइट। तो अभी इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, देखो, ठीक है, तो इसको इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, ये आएगा four x plus four y, और इसको इसके साथ ये बनेगा minus p y minus four y upon y and x plus y, और राइट साइड में इसको इसके साथ ये बनेगा p x plus four x, इसको इसके साथ और ये बनेगा minus p x minus p y upon x plus y and x. तो यहाँ पे एक कट हो जाएगा और क्या बचेगा, ये बनेगा d y by d x, यहाँ पे ये भी कट हो रहा है, ये बनेगा four x minus p y upon y, और वहाँ पे आ, ये पी एक्स कट हो रहा है तो बचेगा four x minus p y upon x. Okay, ये भी कट होगा और वाई को राइट साइड लेना है तो d y by d x is equal to y upon x. ठीक है, तो ये डिफिकल्ट प्रॉब्लम है, ये आ सकता है एग्जाम पे, प्रैक्टिस कर लो। तो डियर स्टूडेंट आई होप ये समझ में आया, राइट। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है, राइट, क्योंकि यहाँ पे ये तो इजीली हो जाएगा, बट यहाँ पे थोड़ा कैलकुलेशन में you should be very careful. Okay, तो इसका स्क्रीनशॉट लो। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी हम क्या करेंगे, थर्ड प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके, तो डियर स्टूडेंट ये सब वेरी इजी फॉर्मूला है, ठीक है, तो ये यूज करके हम सॉल्व करेंगे। ओके, तो यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस रहेगा, तो बस यहाँ पे वन माइनस के वन प्लस के आएगा। अगर यहाँ पे प्लस रहेगा यहाँ पे माइनस रहेगा तो यहाँ पे माइनस आएगा, वो अच्छी तरह याद रख लो, ठीक है। एंड यहाँ पे ए बाय बी रहेगा तो बस यहाँ पे के के जगह में ए बाय बी डालेंगे तो ये बनेगा b minus a b plus a, and यहाँ पे पी एंड यहाँ पे क्यू रहेगा और यहाँ पे माइनस एंड प्लस रहेगा तो बस यहाँ पे पी बाय क्यू आएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे, एकदम शॉर्टकट मेथड है। ओके, टेक स्क्रीनशॉट।
ठीक है स्टूडेंट, तो y raise to n is equal to a ऐसा दिया है, तो बस इसको हटाएंगे तो वो राइट साइड में जाएगा तो एन रूट ए आएगा, तो वाई रेस टू फाइव रहेगा तो इसको हटाएंगे तो फिफ्थ रूट ए आएगा, अगर स्क्वायर रहेगा तो इसको हटाएंगे तो ये बनेगा स्क्वायर रूट, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो अगर दोनों साइड रहेगा, यहाँ पे स्क्वायर यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ पे बी है, तो इसको हटाएंगे तो बस यहाँ पे रूट बी लेके आना है। ओके, ठीक है स्टूडेंट, थर्ड प्रॉब्लम करते हैं। तो ये क्वेश्चन दिया है हमको, प्रूव करा है d y by d x is equal to y by x. Okay, तो ये काफ़ी इजी प्रॉब्लम है, हम सॉल्व करेंगे इसको ultra easy method से, राइट। तो सबसे पहले क्वेश्चन को यहाँ पे लिखते हैं और यहाँ पे जो है इसको हटाना है, इसको राइट साइड लेना है। ओके, तो क्या बनेगा, वो बनेगा सेक इनवर्स में आएगा और राइट साइड में जो है उसको लिखना है। ओके, तो ये पूरा बनेगा अभी therefore x raise to five plus y raise to five upon x raise to five minus y raise to five is equal to sec inverse, right side में ये है तो ये बनेगा ए स्क्वायर। ओके, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको के करके डिफाइन करते हैं। Okay, is equal to k, k is a constant है। ओके, तो के इज ए कांस्टेंट करके डिफाइन कर सकते हैं, के इज ए कांस्टेंट। ओके, तो ऐसे हम डिफाइन कर सकते हैं, तो हमारा क्वेश्चन बदल जाएगा, ये बनेगा, अ, ये जो है लेफ्ट साइड ये ऐसे का ऐसा रहेगा एंड राइट साइड में इसके बदले में के लिखना है। ओके, ऐसे मॉडिफाई करना है क्वेश्चन को। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। ठीक है, तो मैंने तो पढ़ाया था, तो यहाँ पे प्लस रहेगा, यहाँ पे माइनस रहेगा, तो बस यहाँ पे माइनस आएगा, राइट। तो यहाँ पे m का वैल्यू कितना है, m का वैल्यू है हमारा फाइव, राइट। तो y raise to five is equal to ये पूरा ऐसे का ऐसे रहेगा, x रेस टू m, तो m का वैल्यू फाइव है, तो बस ये पूरा क्वेश्चन को ऐसे बदलना है। ठीक है, ये शॉर्टकट मेथड है, अदरवाइज कॉम्पोनेंडो डिवाइडेंडो ये सब यूज करके निकालना पड़ेगा, उसमें काफ़ी टाइम बर्बाद होगा। ठीक है, तो वापस ये चीज़ को हम दूसरा कांस्टेंट में डिफाइन करते हैं। ठीक है, ये पूरा को अभी हटा के छोटा सा कांस्टेंट करके डिफाइन करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी वाई रेस टू फाइव ये जो नंबर रहेगा वो राइट साइड में जाएगा तो रूट में आएगा। ओके, तो यहाँ पे वाई रेस फाइव रहेगा, राइट साइड में फिफ्थ रूट भी बनेगा, ऐसे लिख सकते हो या फिर ऐसे लिख सकते हो वन अपॉइंट फाइव, ये जो नंबर रहेगा उसको लिखना है। तो इसी तरह यहाँ पे जो है ये फाइव और ये फाइव को हटाना है, तो हटाएंगे तो राइट साइड में जो है यहाँ पे फिफ्थ रूट ऑफ बी और यहाँ पे ये जो फाइव है ये फाइव है ये हट जाएगा, राइट। अभी ये चीज़ को हम दूसरा कांस्टेंट लेते हैं, c is equal to fifth root b, तो ये कांस्टेंट ऐसे आएगा। तो यहाँ पे याद रखो, तो इसको पहला के एक कांस्टेंट डिफाइन किया, फिर ये फॉर्मूला यूज किया, बाद में पूरा को डिफरेंट कांस्टेंट लिया, फिर फाइनली ये कांस्टेंट लिया। ओके, तो डियर स्टूडेंट्स, तो ऐसे प्रॉब्लम के लिए y is equal to c x करके एक्सप्रेशन को लेके आना है। यहाँ से c का value y by x equation 1, तो इसको differentiate with respect to x करते हैं। तो यहाँ पे dy by d x is equal to constant ऐसे कैसे रहेगा, x का डेरिवेटिव, ओके, तो x का डेरिवेटिव 1 होता है, राइट। तो नेक्स्ट c का वैल्यू y बाय x है, तो बस वहाँ से इधर कॉपी पेस्ट करना है फ्रॉम 1, तो ऐसे सॉल्व करना है, ओके। तो इस टाइप के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, तो लेफ्ट साइड में कोई भी चीज़ रहेगा उसको राइट साइड में लेना है, उसके बाद उसको एक कांस्टेंट के करके डिफाइन करना है, उसके बाद ये ultra easy method यूज करो, अदरवाइज कंपोनेंट और डिवाइड एंड में काफ़ी टाइम आपका बर्बाद होगा, ओके। तो यहाँ से ये फॉर्मूला से आपको इसको डायरेक्टली कन्वर्ट करो और इसको वापस सेकेंड कांस्टेंट लेना है, ओके। ये कांस्टेंट मिला, फिर जिसको हटाना है इसको हटाया और y equal to c x, एक बार ये एक्सप्रेशन मिल गया, फिर यहाँ से c मिलेगा, फिर यहाँ से डायरेक्ट डेरिवेटिव लेना है, ओके। आई होप ये आपको समझ में आया। ठीक है स्टूडेंट, फोर्थ प्रॉब्लम दिया है, ये करना है, ठीक है। तो इसका भी ऐसे ही पैटर्न है, ओके। तो tan इनवर्स जो है इसको पहले राइट साइड लेना है, तो tan इनवर्स है तो tan में कन्वर्ट होगा, ये जो इनवर्स था ये नहीं आएगा, तो फिर इसको k करके डिफाइन करना है, तो ये पूरे का अभी k करके आएगा। तो इसके बाद ये फॉर्मूला यूज करना है, यहाँ पे p एंड q एक्स्ट्रा आया है, राइट। तो बस यहाँ पे p बाई क्यू आएगा और यहाँ पे माइनस नहीं आएगा, इनके ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, तो बस माइनस नहीं आएगा। तो m का वैल्यू क्या है, 2 है, राइट। तो यहाँ पे क्या बनेगा, वाई स्क्वायर, और ये ऐसे कैसे रहेगा, एक्स, m का वैल्यू 2 है, तो बस यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। अब ये पूरा चीज़ को b करके डिफाइन करना है, ओके। तो इसके बाद क्या मिलेगा, ये मिलेगा। उसके बाद ये स्क्वायर को हटाना है, तो y is equal to root b x, right. तो अभी इसको वापस कन्वर्ट करना है दूसरा कांस्टेंट से c करके, राइट। तो इसके बाद नॉर्मल स्टेप है, एक बार ये मिल गया, c निकालना है, फिर इसको डिफरेंशिएट करना है, इसका डेरिवेटिव 1 और c का value y by x from 1, right. ऐसे सॉल्व करना है। तो मेरे हिसाब से वेरी इजी है, if you follow this formula काफ़ी इजी होगा, अदरवाइज बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, ठीक है। टेक स्क्रीनशॉट फॉर दिस, ठीक है स्टूडेंट। तो हमको ये मिला, इसके बाद ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे m का वैल्यू 2 है, तो इधर लिखा, ये भी आया, ये पूरा को हमने यहाँ लिखा, राइट। तो ये फॉर्मूला के लिए हमने ये पूरा लिखा, बट यहाँ पे p का वैल्यू 3 है, तो बस यहाँ पे 3 आएगा, ओके। एंड q का वैल्यू 4 है, तो बस यहाँ पे 4, ओके। बाकी कुछ चेंज नहीं करना है, तो बस यहाँ पे 3 एंड 4 आएगा, तो अभी ये पूरा ये बनेगा b, ओके। b का वैल्यू ये आएगा three by four one minus के वन प्लस के, ओके। तो यहाँ पे p बाई क्यू के बदले में थ्री बाई फोर लिखना है, ओके।
ठीक है स्टूडेंट, फिफ्थ प्रॉब्लम करते हैं। तो इसका भी सेम पैटर्न है। सबसे पहले कॉस इनवर्स को हटाना है, राइट। एक कॉस इनवर्स राइट साइड जाएगा तो कॉस में आएगा, ये इनवर्स जो है वो हट जाएगा, राइट साइड का ऐसे कैसे लिखना है, that is equal to k. Okay, तो के इज अ कांस्टेंट है। तो इसके बाद तो क्वेश्चन मॉडिफाई हो जाएगा, ये पूरा के करके आएगा। तो बस यही फॉर्मूला यूज करना है, बट यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, इसके वजह से यहाँ पे माइनस आएगा, राइट। तो बस, और एम का वैल्यू क्या है यहाँ पे फोर है, राइट। तो बस वाई रेस टू फोर ये पूरा आएगा and x raise to four, तो ये पूरा को बी करके डिफाइन करना है, तो ये बी बनेगा। नेक्स्ट स्टेप में फोर को हटाना है तो फोर्थ रूट में आएगा, तो फिर बाद में इसको हटाना है, सी लेना है, वो फोर्थ रूट भी यहाँ से सी मिलेगा, फिर बाद में इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो डेरिवेटिव एक्स वन, फिर यहाँ से वापस इसको इधर से इधर कॉपी पेस्ट करना है। ओके, तो वेरी इजी है, तो टेक स्क्रीनशॉट। ओके, तो ऐसे ये मेथड फॉलो करो। तो students log x is equal to twenty, okay, तो यहाँ पे बेस नहीं दिया तो हम इसको एज्यूम कर सकते हैं ये करके। उसके बाद क्या करना है, लॉग को हटाना है, लॉग को हटाना है तो बस ये ई को राइट साइड और इसको ऊपर लेना है। ओके, तो लॉग हट जाएगा, बस ये रहेगा। ओके, तो इस तरीके से लॉग को हटाना है। ओके, ठीक है स्टूडेंट, तो अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो लेफ्ट साइड में लॉग दिया है तो लॉग को हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, राइट साइड में ई आएगा और ये जो नंबर है इसके ऊपर आएगा, तो इसको हम के करके डिफाइन करते हैं। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो अब इसके बाद ये फॉर्मूला यूज करना है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे प्लस है, तो बस यहाँ पे माइनस नहीं आएगा। ओके, तो बस यहाँ पे y raise to m, m का वैल्यू है ट्वेंटी, तो y raise to twenty is equal to इसको लिखा and x raise to m, m का वैल्यू ट्वेंटी, राइट। अब इसको डिफाइन करते हैं बी करके, राइट। तो उसके बाद इसको हटाना है, राइट। तो y is equal to twenty root आएगा अभी, ओके, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी है, इसके वजह से twenty root, y is equal to c x आएगा यहाँ से। ओके, तो यहाँ से सी मिलेगा वाई बाई एक्स। तो बाद इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसका डेरिवेटिव वन, बाद में उसको फ्रॉम वन वहाँ से यहाँ लिखना है। ओके, तो ऐसे सॉल्व करना है, वेरी इजी है। ठीक है स्टूडेंट, अभी रेस्ट फंक्शन ए दिया है तो taking log both side, log लिखा, इसको लिखा, इक्वल टू लॉग लिखा, इसको लिखा। ओके, तो इसके बाद ये फॉर्मूला के हिसाब से एन आगे आएगा, तो बस एक्स को आगे रहना है, एक्स को आगे लिखा, लॉग को इधर लिखा, is equal to log a, log a का वैल्यू वन होता है, x is equal to log a. Okay, तो ऐसे निकालना है या फिर डायरेक्टली लिख सकते हो x is equal to log a करके। ओके।
ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे ई रेस टू कुछ फंक्शन है, तो राइट, तो क्या करेंगे, टेकिंग लॉग बोथ साइड, तो क्या बनेगा, यहाँ पे लॉग लिया और ये पूरा ऐसे कैसे रहेगा, इज इक्वल टू लॉग लिया ए रहेगा, तो इसको हम के करके डिफाइन करते हैं। तो नेक्स्ट क्या होगा, ये फॉर्मूला के हिसाब से हमको आगे लिखना है, इसको आगे लिखेंगे, राइट। तो ये आएगा और ये ऐसे का ऐसे रहेगा, that is equal to k, and log का वैल्यू वन होता है, तो बस इसका आंसर के करके आएगा, ओके। ठीक है, तो ये मिला हमको एक बार। तो इसके बाद ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं, यहाँ पे माइनस प्लस, तो ये ऐसे आएगा, एम का वैल्यू है टू, तो वाई रेस टू टू और यहाँ पे एम का वैल्यू टू, राइट। तो बस इसको लिखना है, तो इसको बी करके डिफाइन करना है, फिर इसको हटाना है, तो बस रूट आएगा, ओके, टू रूट या रूट बोथ आर सेम, तो यहाँ पे सी आएगा, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर बाद में ये फाइनल आंसर आएगा, ओके। टेक स्क्रीनशॉट। ठीक है स्टूडेंट, अभी साइन एक्स इज इक्वल टू, तो अब ये साइन जब राइट साइड जाएगा तो साइन इनवर्स आएगा, ओके। एंड अगर साइन इनवर्स रहेगा और वो राइट साइड में जाएगा तो साइन में कन्वर्ट होगा, तो अच्छी तरह याद रखो। तो यहाँ पे साइन था तो साइन इनवर्स, यहाँ पे साइन इनवर्स था, राइट साइड में जाएगा साइन, ओके। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी क्वेश्चन नंबर एट करते हैं, राइट। तो यहाँ पे साइन दिया है लेफ्ट साइड में, तो इसको हटाएंगे, तो जिसको राइट साइड लेंगे तो यहाँ पे साइन इनवर्स आएगा, ओके, यहाँ पे साइन इनवर्स आएगा। तो बस इसको के करके डिफाइन करते हैं, बाद में हमारा ये क्वेश्चन बनेगा। यही फॉर्मूला यूज़ करना है क्योंकि यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे प्लस है, राइट। एम का वैल्यू थ्री है तो यहाँ पे पुट करते हैं इज इक्वल टू यहाँ पे एम का वैल्यू थ्री, राइट। तो बस इसको फिर से, अ, बी को डिफाइन करते हैं यहाँ पे, अब इसको हटाना है तो बनेगा cube root of b, okay. तो इसको सी करके डिफाइन करते हैं, बाद में इसको लिखते हैं और फिर इसका डेरिवेटिव और इसका वैल्यू पुट करना है, ओके। टेक स्क्रीनशॉट। तो डियर स्टूडेंट, जो भी पढ़ाया आज वो आपको समझ में आ रहेगा, तो ultra easy method फॉलो करो तो आपको जल्दी से आंसर मिलेगा। तो dear student, like my videos, subscribe my channel and support me, I need your support. और अपने दोस्तों को भी बताओ, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच। तो अभी हम दूसरा एक्सरसाइज पे जाते हैं।